हे welcome everybody. तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप सभी को कहां से डोमेन खरीदना चाहिए, यानी कि godaddy से, या फिर आप सभी को godaddy से डोमेन खरीदना चाहिए या फिर आप सभी को hostinger से डोमेन खरीदना चाहिए। देखिए ये दोनों अभी बहुत पॉपुलर चल रही हैं और नेम चीप ये सभी भी आप सभी आप सबों ने सुना होगा, लेकिन नेम चीप पे कभी-कभी जो है वो कुछ ज़्यादा ही रेट में मिल जाती है। इस वजह से मैं इस दोनों में आज आप लोगों को कंपैरिजन ले लेकर आया हूँ कि कहाँ से आप सभी को ख़रीदना चाहिए और बेस्ट कहाँ पे आप सभी को मिलेगा। इससे पहले मैं थोड़ा कंपनी के बैकग्राउंड की बात करूँ तो देखिए godaddy के बारे में अगर आप विकीपीडिया पे सर्च करें, ये देख सकते हैं आप विकीपीडिया पे मैंने खोल रखा है godaddy का। तो यहाँ पे आप मैं आपको ले चलता हूँ और नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो कंपनी है बहुत ही पुरानी कंपनी है और ये जो फाउंड ये ये फाउंड जब हुई थी तो ये लगभग 1997 में फाउंड हुई थी। ओके, मीन्स अभी से आप अगर देखें तो ये तकरीबन 23 साल पुरानी कंपनी है ये। ओके, और वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ आपके डोमेन ये hostinger की, तो hostinger जो कंपनी है वो उतनी ज़्यादा पुरानी नहीं है। और इसका भी मैं आपको फाउंडेशन बता दूं, फाउंडेशन आप देख सकते हैं कि इसकी जो फाउंडेशन है ये 2004 की है और जो ये रीब्रांडेड हुई थी 2011 में। मीन्स hostinger जो है इधर आके अपनी रफ्तार पकड़ी है, लेकिन godaddy बहुत पहले से ही पुराना खिलाड़ी है इस मामले में। और कहीं ना कहीं इसके बाद और अगर मैं नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ की बात करूं तो नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आप किसी भी कंपनी से डोमेन ख़रीद रहे हैं, इसका बहुत सीधा सा कारण है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप उन्हीं से डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे। और इनके नंबर ऑफ़ जो एम्प्लॉयज़ हैं 800 प्लस एम्प्लॉयज़ हैं, अगर ज़्यादा से ज़्यादा होंगे तो 1000। लेकिन वहीं अगर मैं बात कर देता हूँ कि अगर godaddy की, तो godaddy पे अगर आप देख सकते हैं कि इनकी जो नंबर ऑफ़ टीम्स है ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा है और hostinger से अच्छी सपोर्ट आपको यहाँ पे भी मिलती है। तो इस वजह से godaddy से कहीं ना कहीं आपको जो फैसिलिटी है या फिर अगर आपको कोई भी इशू आती है तो आपको जल्दी सॉल्व होगी hostinger से। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि number of employees in GoDaddy है वो सात हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी में। तो दोनों कंपनीज़ की मैंने डिटेल्स बता दी आपको, ये बेसिक डिटेल्स थी थोड़ी बैकग्राउंड में। अब इन सभी का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और वो भी मैं वीडियो के अंत में डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को एकदम अंत तक जरूर बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आते हैं हम लोग थोड़े प्राइसिंग डिटेल्स पे। तो देखिए ये डोमेन चेकर आप वेबसाइट ये आप सभी ने ऐसा विज़िट किया होगा और ये जो है वो godaddy का है। मैं यहाँ पे एक रैंडमली जो एक सपोज़ कीजिए कि ये फूड रेसिपीज़ मैंने ये सर्च किया यहाँ पे भी, और यहाँ पे सर्च करता हूँ, पेस्ट करके मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ और थोड़ा देर यहाँ पे मैं वेट करता हूँ।
तो रिज़ल्ट जो है वो आ चुकी है और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि देखिए जो hostinger है उसमें रियलिटी शो की जाती है, लेकिन वहीं godaddy में कहीं ना कहीं कुछ छुपाया जाता है। वो कैसे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्राइस आपकी 602 पर ईयर लिख रही है और वहीं अगर मैं godaddy की बात करूँ तो godaddy में जो प्राइस है वो आपकी एक सौ निन्यानवे फॉर द फर्स्ट ईयर लिख रही है। लेकिन जब आप सारे प्रोसीजर करने जाओगे, मीन्स आप और ये जो एक्स्ट्रा आगे ऐड टू कार्ट आप करोगे और ये सब करने के बाद, तो इसे मैंने थोड़ा आगे करके रखा है, तो आप देख सकते हैं कि ये जो godaddy में आप जाओगे तो ये आपको प्राइस पड़ेगी फर्स्ट ईयर के लिए अराउंड 849 रुपीज़, ओके। लेकिन वहीं अगर मैं बात कर लूँ कि जो hostinger में आपकी कितनी पड़ेगी, तो ये अराउंड आपकी पड़ेगी 725 रुपीज़। अब आप पैसे का तो डिफरेंस देख लिए फर्स्ट ईयर के लिए, जाहिर सी बात है आपको ये hostinger की कंपनी में जो पैसा तो कम लग रहा है फर्स्ट ईयर के लिए, लेकिन अगर आप रिन्यूअल रेट को ध्यान से देखे हो, ओके, यहाँ पे मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, रिन्यूअल रेट को आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि at the rate of 991 per year means एक हज़ार रुपये लग रहे हैं आपके रिन्यूअल कराने में, ओके। यहाँ पे तो इन्होंने आपको लगभग डेढ़ सौ रुपया के आसपास कम कर दिया या फिर 130 के आसपास, लेकिन जब बारी आएगी आपको रिन्यूअल कराने की, यहाँ पे तो आपसे इन्होंने बस 725 रुपया लिया, लेकिन रिन्यूअल कराने की बारी में आपको आपसे ये लगभग एक हज़ार रुपये ले लेंगे अगर आपका एक साल बाद रिन्यूअल कराना चाहते हैं। वही अगर मैं godaddy के डोमेन की बात करूँ तो यहाँ रिन्यूअल आपका 900 में हो जाएगा, मीन्स एक सौ रुपया कम लग रहा है। और कहीं ना कहीं आपको जो सस्ता है वो godaddy से ही पड़ रहा है, hostinger से सस्ता नहीं पड़ रहा है। आप सभी को ऐसा लग सकता है कि hostinger से आप सभी को बेनिफिट हो रही है, लेकिन godaddy से अगर आप इसको लॉन्ग रन में सोचोगे कि आपकी अगर वेबसाइट चल जाती है तो फिर godaddy से आपको मीन्स अराउंड 900 ही रुपीज़ देने होंगे। लेकिन वहीं अगर मैं बात करता हूँ कि अगर आप hostinger से लेते हो तो फिर आपको वन के अराउंड वन थाउजेंड रुपीज़ देने होंगे, जो कि लॉन्ग रन में ज़्यादा हो जाती है, लगभग एक सौ रुपये का अंतर भी आ जाता है। अब मैं बात करता हूँ कस्टमर सपोर्ट की, और जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, ये जो godaddy और hostinger के बारे में, यहाँ नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ के बारे में। तो अगर मैंने दोनों से एक्सपीरियंस किया है तो मैंने ऐसा पाया कि जो godaddy का भी मेरा एक वेबसाइट है और मेरा hostinger का भी वेबसाइट है, लेकिन hostinger के वेबसाइट पे उतना ज़्यादा ट्रैफिक भी नहीं आता है और godaddy का थोड़ा मोड़ा ट्रैफिक भी अच्छा है और ये हैंडल भी अच्छी तरह से तरीके से कर लेता है। और वहीं अगर मैं hostinger की बात करूँ तो इसकी सर्विसेज उतनी अच्छी नहीं है, हालांकि ये लोग भी रिस्पॉन्ड करते हैं, लेकिन उतने आपको फ्रिक्वेंटली जितना godaddy में मिल जाएगा वो सभी नहीं हो पाएगी। तो इसलिए godaddy थोड़ा सा महंगा ज़रूर पड़ रहा होगा आप लोग को। और थोड़ी सी यहाँ इन्होंने बिजनेस पॉलिसी की वजह से यहाँ पे दिखाया है 199 फॉर द फर्स्ट ईयर, लेकिन कहीं ना कहीं godaddy जो है वो आपकी अच्छी से अच्छी डोमेन देने में और सर्विस देने में भी काबिल है। लेकिन hostinger कहीं ना कहीं लो हो जाती है। लेकिन ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप शॉर्ट टर्म के लिए डोमेन खरीदना चाहते हो या फिर लॉन्ग टर्म के लिए। तो फिर ये सभी आप जो पॉइंट्स हैं उन्हें सोच समझ के ही खरीदें। और मैं अपना एक्सपीरियंस बता दूं कि मेरी भी थ्री टू फोर वेबसाइट्स हैं जिसमें अराउंड टू अच्छी खासी रैंक करती है, जिससे मुझे महीने का मिनिमम ज़्यादा उतना नहीं आ पाता है जैसा कि और सभी आप लोगों की सुनते होंगे, लेकिन मेरी उतनी ज़्यादा इनकम नहीं हो पाती है। मेरी इनकम अराउंड थ्री हंड्रेड डॉलर्स से ज़्यादा नहीं हो पाती है किसी भी इनकम में। तो इस वजह से मैं उतना ज़्यादा फेमस भी नहीं हूँ। और इधर मैंने यूट्यूब का चैनल भी स्टार्ट किया है। पहले मैं यूजुअली ब्लॉगिंग ही किया करता था, लेकिन जब से मैंने देखा है कोरोना काल की वजह से बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर जो हैं वो बाहर निकल के आ रहे हैं, ब्लॉगर्स बाहर निकल के आ रहे हैं, तो मैंने भी थोड़ा आजमाने की कोशिश की। हालांकि मेरा ब्लॉगिंग लाइन से ही अच्छा खासा पैसा निकल जाता है, इस वजह से मैं इधर ब्लॉगिंग के ये जो यूट्यूब के फील्ड में नहीं आता हूँ। लेकिन थोड़ी सी ब्रांडिंग, सेल्फ ब्रांडिंग भी अच्छी होती है, ज़रूरी होती है एक ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए। तो मैं भी अब इधर थोड़ा आने की कोशिश कर रहा हूँ। तो I hope कि आप सबों को समझ में आ गया होगा कि जो आपका मेन पर्पस था वीडियो का कि hostinger से आप सभी को ख़रीदनी है या फिर आप सभी को godaddy से ख़रीदना है। तो मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन रहेगा कि आप godaddy से ही जाएं। हाँ, यहाँ पे कस्टमर सर्विस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और एक चीज़ और है कि जो एच टी टी पी एस को जो सर्वर है वो दोनों आपको फ्री में मिलती है। और ईमेल तो आपको कहीं भी फ्री में नहीं दिया जाएगा, वो आपको ख़रीदना ही पड़ेगा। कुछ सर्विसेज जो हैं godaddy की, जाहिर सी बात है इनकी पुरानी कंपनी है और रिनाउंड है, तो ये थोड़ा चार्जेस ज़्यादा करते हैं, लेकिन hostinger थोड़ी सी सस्ती पड़ जाती है। और जो कैप आपकी वेबसाइट की ट्रैफिक हैंडल करने के लिए अगर मैं बात करूँ, उस नज़रिए से बात करूँ तो उस नज़रिए से godaddy थोड़ा ज़्यादा सही है अगर ज़्यादा ट्रैफिक आता है तो। लेकिन अगर कम ट्रैफिक आ रहा है तो फिर आप किसी के साथ जा सकते हैं और दोनों ही अपने अपने जगह पे सही हैं। तो I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, और अगर फिर भी अगर कोई डाउट होती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लें। So thanks for watching the video, have an awesome day.